हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Bihar daroga mains का प्रैक्टिस सेट। देखिए, कल तक अभी आप लोग हमारा जो प्लेटफॉर्म वॉल्यूम टू का जो प्रैक्टिस सेट था वो वन से लेकर ट्वेंटी वन तक खत्म हो चुका है। उसमें टोटल ट्वेंटी सिक्स सेट थे, जिसमें वन से लेकर ट्वेंटी वन तक था जीएस का सेट और एक से लेकर पाँच तक था हिंदी का सेट। तो हिंदी का सेट भी ऑलरेडी अपलोडेड है और जो बच रहा है वो जल्दी अपलोड कर दिया जाएगा। तो उसके बाद हम लोगों ने डिसाइड किया, आप लोगों का काफ़ी लोगों का कमेंट आया कि एडुटेरिया के बुक से प्रैक्टिस करवाया जाए। तो एडुटेरिया का जो वॉल्यूम टू बुक है वो अभी एक्चुअली मार्केट में आ नहीं पाया है। मैंने डिस्ट्रीब्यूटर से कांटेक्ट किया, वो बोले अभी कुछ टाइम लगेगा। एक्चुअली वो चार पाँच तारीख के आसपास, मतलब आफ्टर रक्षाबंधन वो अवेलेबल होगा मार्केट में। तो तब तक हम लोगों को प्रैक्टिस सेट चलाने के लिए मैं एडुटेरिया के वॉल्यूम वन बुक से चला रहा हूँ। साथ ही साथ मैं बीच बीच में किरण और अरिहंत के बुक से भी आप लोगों को प्रैक्टिस सेट देता रहूँगा। मतलब जब तक एडुटेरिया वॉल्यूम टू नहीं आता है तब तक मैं आपको एडुटेरिया वॉल्यूम वन, किरण और अरिहंत ये तीनों के बुक से अल्टरनेट बेस पे मैं आप लोगों को प्रैक्टिस सेट आप उपलब्ध कराता रहूँगा। ठीक है, इससे रिलेटेड अगर और भी कोई क्यूरीज है या कुछ और भी आप लोग चाहते हैं कि कुछ नहीं इसका नहीं इस बुक का होना चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मैं आपके कमेंट को पर्सनली रीड करता हूं, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि आज हमारा सेट है कि प्रैक्टिस सेट नंबर वन का प्लेटफॉर्म एडुटेरिया का वॉल्यूम वन बुक से है। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि निम्न में से कौन मेगास्थनीज के संबंध में सही नहीं है। देखिए, सही नहीं है पूछ रहा है, तो पहला है वो पहले सेल्यूकस निकेटर के दरबार में था, ये बिल्कुल सही बात है। वो सेल्यूकस निकेटर का राजदूत भी था जो चंद्रगुप्त के दरबार में रहता था। उसने इंडिका की रचना की थी, बिल्कुल सही बात है, मेगास्थनीज के द्वारा इंडिका की रचना की गई थी। उसने भारतीय समाज को सात वर्गों में बांटा था, ये भी बिल्कुल सही है। साथ ही साथ इस चीज को बड़े अच्छे से याद रखिए, सात वर्गों में बांटा था। बहुत बार पूछा गया है वो कितने वर्गों में बांटा गया है, तो सात वर्गों में बांटा है। ठीक है, जो लास्ट है ऑप्शन नंबर डी, उसने ग्राम प्रशासन का वर्णन किया है, ये बिल्कुल गलत है। उसने ग्राम प्रशासन का वर्णन ना करके उसने पाटलिपुत्रा के नगर प्रशासन का वर्णन किया है। ठीक है, पाटलिपुत्रा के नगर प्रशासन का वर्णन किया है और उसके अनुसार पाटलिपुत्र नगर प्रशासन का जो था वो तीस सदस्यों की समितियों के द्वारा संचालित किया जाता था। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उसने ग्राम प्रशासन का वर्णन नहीं किया था बल्कि नगर प्रशासन का वर्णन किया है। ठीक है, अगर हम बात चंद्रगुप्त मौर्य की कर लेते हैं तो यहां से चंद्रगुप्त मौर्य से याद रखिएगा, चंद्रगुप्त मौर्य जो था वो मौर्य वंश का संस्थापक था। तीन सौ बाईस ईस्वी पूर्व ईसा पूर्व उसने मगध की राजधानी पर वो बैठा था और दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व श्रवण बेलगोला में उसकी मृत्यु हो गई थी। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड।
क्वेश्चन नंबर सेकंड मिलान करने के लिए बोल रहा है। देखिए पल्लव जो होगा वो पल्लव वंश जो होगा वो जय किससे मिलेगा? सी विष्णु से मिलेगा, ठीक है। पल्लव वंश का संस्थापक सी विष्णु था, जो कि वैष्णव धर्म का अनुयायी था, ये भी याद रखिएगा, ये वैष्णव धर्म का अनुयायी था, ठीक है। राष्ट्रकूट से याद रखिएगा, राष्ट्रकूट मिलेगा दंती दुर्ग से, राष्ट्रकूट के संस्थापक थे दंती दुर्ग, ठीक है। और इससे याद रखिएगा कि जो राष्ट्रकूट का जो कैपिटल था वो था मणिकरिया, जिसको मानखेत बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा चालुक्य। चालुक्य याद रखिएगा, देखिए चालुक्य आप लोग तीन चार सुने होंगे, एक सुने होंगे कल्याणी के चालुक्य, एक बेंगी के चालुक्य, एक बातापी के चालुक्य। तो ये यहाँ पे क्वेश्चन में बातापी के चालुक्य की बात कर रहा है, तो बातापी के चालुक्य वंश के जो संस्थापक थे वो थे जयसिंह, तो ये इससे मैच करेगा, ठीक है। साथ ही साथ याद रखिएगा जो कल्याणी के चालुक्य वंश थे वो चालुक्य वंश था, उसका संस्थापक था तैलप द्वितीय, और जो बेंगी के चालुक्य वंश था उसका संस्थापक था विष्णुवर्धन, ठीक है। जो कल्याणी के चालुक्य वंश तैलप द्वितीय, उसका जो राजधानी था वो था मानखेट, और बेंगी का जो चालुक्य वंश विष्णुवर्धन के द्वारा स्थापित किया गया था उसकी राजधानी थी बेंगी, जो कि आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। और ये बातापी के चालुक्य वंश की बात करते हैं तो इसकी राजधानी थी बातापी, जो कि बीजापुर के निकट है, ठीक है। अब अगर बात करते हैं यादव वंश, तो यादव वंश मिलेगा वील पंचम, भीलम पंचम से, ठीक है। और यादव वंश की बात करते हैं तो इसकी राजधानी थी देवगिरी। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third. Question number third कह रहा है सही कथन पर विचार करें। देखिए अब इसमें कह रहा है गौतम बुद्ध ने अपना उपदेश सारनाथ में दिया था, बिल्कुल सही बात है, उसने अपना उपदेश सारनाथ में दिया था। अब गौतम बुद्ध से यहाँ याद रखने चीज क्या है, ठीक है, प्रथम उपदेश उन्होंने सारनाथ में दिया था, ठीक है, और उसको क्या कहा गया है, जो प्रथम उपदेश उन्होंने सारनाथ में दिया था इसी को बौद्ध ग्रंथ में धर्मचक्र प्रवर्तन कहा गया है, ठीक है। साथ ही साथ याद रखिएगा उन्होंने अपनी जो उपदेश थी वो पाली भाषा में दिया था। क्लियर है। महावीर स्वामी ने अपना प्रथम उपदेश राजगृह में दिया था। तो यहां से एक चीज और याद रखिएगा, प्रथम उपदेश उन्होंने सारनाथ में दिया था, लेकिन सर्वाधिक उपदेश उसने कहाँ दिया था यह भी याद रखिएगा, सर्वाधिक उपदेश उन्होंने श्रावस्ती में दिया था, ठीक है। महावीर की बात करते हैं तो महावीर स्वामी ने अपना प्रथम उपदेश राजगृह में दिया था, बिल्कुल सही है। यहां से एक चीज और याद रखिएगा, ये जो उपदेश दिए थे वो प्राकृत भाषा में दिए थे, गौतम बुद्ध पाली भाषा में और महावीर स्वामी प्राकृत भाषा में उन्होंने उपदेश दिया था। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, A first second second दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number four. Question number four कह रहा है बौद्ध धर्म के संबंध, बौद्ध धर्म के संघ संबंधी नियम तथा आचरण किस पुस्तक में संग्रहित है। तो आप लोग एक नाम सुने होंगे त्रिपिटक। त्रिपिटक क्या था? ग्रंथों का संबंध, जो त्रिपिटक ग्रंथ का संबंध है वो बौद्ध धर्म से है, ठीक है। और त्रिपिटक में था विनय पिटक, सूत पिटक और अभिधम्म पिटक, ठीक है। तो जो विनय पिटक था, यही विनय पिटक में क्या था? संघ का नियम तथा आचरण था। सूत पिटक जो था उसमें धार्मिक सिद्धांत एवं उपदेश था, और अभिधम्म पिटक में दार्शनिक तथ्य थी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि धर्म के संबंधित नियम तथा आचरण, ठीक है। तो धर्म के संबंधित नियम एवं जो आचरण होगा संघ संबंधी नियम एवं आचरण, वो हो जाएगा विनय पिटक से। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। साथ ही साथ याद रखिएगा ये जो तीनों पिटक था वो तीनों पिटक पाली भाषा में है, ठीक है, तीनों पिटकों की भाषा पाली है। अब बौद्ध धर्म से एक और चीज याद रखिएगा, चार बौद्ध संगतियां हुई हैं, ठीक है। पहला हुआ है राजगिरी में, दूसरा हुआ है वैशाली में, तीसरा हुआ है पाटलिपुत्र में और चौथा हुआ है कुंडलवन में, ठीक है। और फिर यही चौथे संगति के बाद ही जो बौद्ध धर्म था वो हीनयान और महायान में विभाजित हो जाता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से संगति के बाद बौद्ध धर्म विभाजित हो जाता है हीनयान महायान में, तो आंसर हो जाएगा चौथे संगति के बाद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five. Question number five कह रहा है कि निम्न कथनों पर विचार करें। कथन क्या है कि सिंधु घाटी सभ्यता की जानकारी में साहित्यिक स्रोत की महत्वपूर्ण भूमिका है, और दूसरा कथन है सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि चित्रात्मक थी। तो ये तो बिल्कुल सही है कि सिंधु घाटी की सभ्यता की जो लिपि है वो चित्रमा-, चित्रात्मक में थी और इसको अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। और सिंधु घाटी सभ्यता की जो जानकारी है में साहित्यिक स्रोत की महत्वपूर्ण भूमिका नहीं है, ये गलत चीज है, ठीक है। इसमें जो है वो प्रमुख स्रोत जो है वो पूरा तात्विक है, ठीक है, पूरा तात्विक है, क्लियर है। तो इसका जो क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल सेकंड सही है, ठीक है। सिंधु घाटी की बात करते हैं तो सिंधु घाटी की खोज किए थे राय बहादुर दयाराम साहनी के द्वारा, और जो इसकी तिथि है वो है 2400 ईसा पूर्व से लेके 1700 ईसा पूर्व है, कार्बन डेटिंग मेथड से, ठीक है। और यही सर्व जगह मान्य है, तो आपको यही याद रखना होगा, 2400 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व, ठीक है। सिंधु घाटी से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिंधु घाटी की मुख्य फसलें कौन थी, तो सिंधु घाटी का जो मुख्य फसलें है वो है गेहूं और जौ, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six. Question number six कह रहा है कि शुद्ध अरबी सिक्के किस शासक के द्वारा जारी किया गया था, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इल्तुतमिश के द्वारा जारी किया गया था, ठीक है। और चांदी का टंका और तांबा का जीतल था वो सिक्का, तो ये जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इल्तुतमिश, ठीक है। इल्तुतमिश से और कुछ चीजें याद रखिएगा, इल्तुतमिश ने इक्ता प्रणाली चलाया था, इक्ता प्रणाली चलाया था। इसने एक तुर्कान चिहलगानी का भी गठन किया था इल्तुतमिश। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि तुर्कान चिहलगानी का गठन किसके द्वारा किया गया है, तो इल्तुतमिश के द्वारा किया गया है। इल्तुतमिश एक और चीज याद रखिएगा कि इल्तुतमिश एक पहला ऐसा शासक था जिसने बारह सौ उनतीस ईस्वी में बगदाद के खलीफा से सुल्तान पद की वैधानिक स्वीकृति प्राप्त, प्राप्त किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven कह रहा है अनवर ए सुहाइली किसका फारसी अनुवाद है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा पंचतंत्र का ये फारसी अनुवाद है, आ, अनुवाद है, ठीक है। अगर हम पंचतंत्र की बात करते हैं तो पंचतंत्र को दो अनुवाद किए थे, ठीक है। ये जो है अनवार ए सुहलानी, ये किसके द्वारा किया गया था, ये अबुल फजल के द्वारा किया गया था फारसी में अनुवाद, ठीक है। और एक मौलाना हुसैन फैज थे, उन्होंने भी पंचतंत्र का अनुवाद किया था फारसी में और उसका नाम दिया था यार ए दानिश। क्या नाम दिया था? यार ए दानिश नाम दिया था, ठीक है। ये बात हो रही है अकबर की शासनकाल की, और अकबर से आप लोगों को याद आ गया होगा कि अकबर ने एक अनुवाद विभाग की भी स्थापना किया था।
ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अकबर ने अनुवाद विभाग की भी स्थापना किया था। अकबर से एक और चीज याद रखिएगा कि उसने पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में दीन इलाही की भी स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question number eight कह रहा है कि भक्ति आंदोलन को दक्षिण से उत्तर भारत लाने का श्रेय किसे दिया गया है? तो भक्ति आंदोलन को दक्षिण से उत्तर भारत लाने का श्रेय है वो किसको दिया गया है? वो रामानंद को दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, कबीर से याद रखिएगा कि ये कबीर जो थे वो एक पूछा जाता है क्वेश्चन, ये किसके समकालीन थे? तो याद रखिएगा ये सिकंदर लोदी के समकालीन थे। ठीक है, और कबीर के बानी के संग्रह को बीजक नाम से जाना जाता है। ठीक है, अगर हम बात चैतन्य की करते हैं तो चैतन्य से याद रखिएगा इन्होंने गोसाई संघ की स्थापना की थी। ठीक है, क्या किया था? गोसाई संघ की स्थापना किया था। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है कि निम्न कथनों पर विचार करें। हड़प्पा सभ्यता में लोथल गोदीवाड़ा के लिए प्रसिद्ध था, बिल्कुल सही बात है। दूसरा है जुते हुए खेत के प्रमाण कालीबंगन से मिले हैं, ये भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक और दो दोनों सही है। ठीक है, देखिए अब बात यहाँ पे आती है लोथल की। सबसे पहले तो लोथल और कालीबंगन की बात कर लेते हैं। तो लोथल भोगवा नदी के किनारे है और इसके जो उत्खनन करता है उनका नाम है रंगनाथ राव। ठीक है, कालीबंगन घग्गर नदी के किनारे है और इसके जो उत्खनन करता है उनका नाम है बीबी लाल और बी के थापड़ के द्वारा इसका उत्खनन करवाया गया था। ठीक है, लोथल जो है वो हड़प्पा सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह भी था। ठीक है, कुछ कुछ और चीजें याद रखिएगा। अग्निकुंड जो है वो लोथल एवं कालीबंगन से प्राप्त हुआ था। मनके बनाने के कारखाने लोथल एवं लोथल एवं चहुंदड़ों से मिला था। एक चीज और लोथल के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जो जितने भी सिंधु घाटी सभ्यता की बात होती है तो उसमें जो घर के दरवाजे और खिड़कियां जो थी वो पीछे की ओर खुलती थी, लेकिन लोथल ही एकमात्र ऐसा जगह है जहां से साक्ष्य मिला है कि ये मुख्य सड़क की ओर यहाँ के दरवाजे खुलते थे। ठीक है, चावल का प्रथम साक्ष्य भी हमें लोथल से ही प्राप्त हुआ है। तो ये सारा चीज आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten. Question number ten कह रहा है कि भारत में यूरोपियों का आने का सही कालानुक्रम क्या है। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले डच, उसके बाद अंग्रेज, उसके बाद डेनिश, उसके बाद फ्रांसीसी। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पुर्तगीज, डच, अंग्रेज, डेनिश, फ्रांसीसी। अब बात कर लेते हैं पहले पुर्तगीज की। पुर्तगीज की बात करते हैं तो याद करिएगा सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को वास्को डी गामा भारत के पश्चिमी तट कालीकट बंदरगाह पर पहुंचा था। ठीक है, पुर्तगालियों की बात करते हैं तो पुर्तगालियों ने अपनी पहली व्यापारिक कोठी कोचीन में लगाया था। डच की बात करते हैं तो पहली डच यात्री जो था उसका नाम था कॉर्लियन हाउटमैन और ये भारत के पूर्व सुमात्रा पहुंचा था। और डचों ने अपनी प्रथम व्यापारिक कोठी मसूलीपट्टनम में लगाई थी। ठीक है, डेनिश की अगर बात हम लोग करते हैं तो डेनिश से याद रखिएगा, डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन जो था वो सोलह सौ सोलह में हुआ था। और फ्रांसीसी से याद रखिएगा कि फ्रांसीसी ने अपनी पहली कोठी सूरत में सोलह सौ अठासी ईस्वी में लगाया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 11। Question number 11 कह रहा है अलीनगर की संधि किनके मध्य हुई थी? तो अलीनगर की जो संधि है वो 9 फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच हुई थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सिराजुद्दौला और क्लाइव के बीच हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 12। Question number 12 कह रहा है बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो बारदोली सत्याग्रह का जो नेतृत्व है वो किसने किया था? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, बारदोली सत्याग्रह हुआ था 1928 में। एक्चुअली हुआ था क्या कि कृषि लगान को 22% बढ़ा दिया गया था और इसी के विरोध में बारदोली सत्याग्रह हुआ था। ठीक है, गुजरात के सूरत जिले में बारदोली तालुके में लगान वृद्धि के खिलाफ ये एक आंदोलन था। ठीक है, इसका नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था और आंदोलन सफल होने के बाद बारदोली की जो महिलाएं थे उन्होंने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि भी दी थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 13। Question number 13 कह रहा है किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग राजनीतिक हथियार के रूप में किया था? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D, Ahmedabad mill हड़ताल के रूप में किया था। ठीक है, देखिए अहमदाबाद जो मी, मिल मिल हड़ताल था वो हुआ था जनरली मजदूरों में प्लेग के बोनस को विवाद को लेकर हुआ था। ठीक है, और उसी में जो गांधी जी थे वो मिल मजदूरों के पक्ष में आंदोलन शुरू किया था और गांधी जी के नेतृत्व में मिल मजदूरों ने हड़ताल कर दिया था और गांधी जी सर्वप्रथम यही भूख हड़ताल किए थे। ठीक है, कब ये की ये बात है? ये 1918 की बात है। अब गांधी जी से एक और चीज याद रखिएगा कि गांधी जी ने सत्याग्रह का सर्वप्रथम प्रयोग साउथ अफ्रीका में किया था। ठीक है, अब भारत में अगर पूछ ले कि भारत में सत्याग्रह का प्रयोग कब किया था, तब उन्होंने किया था 1917 में चंपारण विद्रोह में। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है किस गवर्नर जनरल को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Lord Ripon को कहा जाता है, स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। और ऑप्शन यहाँ पे देखिए क्या क्या है, और ऑप्शन है यहाँ पे लॉर्ड रिपन है, लॉर्ड लिटन है, लॉर्ड कॉर्नवालिस है और लॉर्ड मेयो है। ठीक है, तो अगर पहले बात कर लेते हैं लॉर्ड रिपन की। लॉर्ड रिपन की शासनकाल कब से कब था? 1880 से लेकर अठारह तक लॉर्ड रिपन का शासनकाल था। ठीक है, लॉर्ड रिपन से जो याद रखने वाली चीज है वो ये है कि अठारह में इसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया था। ठीक है, इसके समय में ही सन अठारह सौ इक्यासी में सर्वप्रथम नियमित जनगणना शुरू हुई थी और इसने सिविल सेवा में प्रवेश की आयु 19 वर्ष से बढ़ाकर 21 वर्ष कर दिया था। क्लियर है, चलिए अब बात करते हैं और ऑप्शंस की। तो लॉर्ड लिट्टन की अगर बात कर लेते हैं तो इसका समयकाल अठारह सौ छिहत्तर से लेकर अठारह सौ अस्सी था। ठीक है, और लिट्टन से याद रखिएगा इसने रिचर्ड स्टेची की अध्यक्षता में एक अकाल आयोग की स्थापना भी किया था। ठीक है, और इसने सत्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, प्रेस एक्ट पारित किया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस की अगर बात करते हैं तो इसे भारत में नागरिक सेवा का जनक माना जाता है और इसने सत्रह सौ तिरानवे में अस्थायी बंदोबस्त की पद्धति भी लागू किया था। लॉर्ड मेयो की अगर बात करते हैं तो इसका शासनकाल अठारह सौ उनासी से लेकर अठारह सौ बहत्तर तक है और इसने एक मेयो कॉलेज की स्थापना भी किया था, कृषि विभाग का भी स्थापना किया था और प्रथम जनगणना जो अठारह सौ बहत्तर में हुआ था वो इसी के शासनकाल में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन कभी अंग्रेज के अध्यक्ष, कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं रहे हैं। ठीक है, ये बात कर रहा है कांग्रेस की, कांग्रेस के अध्यक्ष कौन नहीं रहे हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बाल गंगाधर तिलक जो है वो कभी कांग्रेस के अध्यक्ष नहीं रहे हैं। ठीक है, और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो देखिए लाला लाजपत राय की बात करते हैं तो ये एक 1920 में एक विशेष अधिवेशन हुआ था कांग्रेस का कलकत्ता में, उसकी अध्यक्षता किए थे। ठीक है, महात्मा गांधी की बात करते हैं तो ये 1924 में जो 40वां कांग्रेस अधिवेशन था बेलगांव अधिवेशन, उसकी अध्यक्षता किए थे। मदन मोहन मालवीय की बात करते हैं तो ये 1909 के लाहौर अधिवेशन में, 1918 के दिल्ली अधिवेशन में, ये दोनों बार अध्यक्षता मदन मोहन मालवीय के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय कौन था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा भारत छोड़ो आंदोलन। देखिए पहले तो बात कर लेते हैं भारत छोड़ो आंदोलन की। तो भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था 9 अगस्त 1942, ठीक है, और इसमें जो लॉर्ड लिनथिंग, लिनथिंगो है इसका जो शासनकाल था वो 1936 से लेके 1943 तक था। तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय कौन हुआ? ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। ठीक है, इससे याद रखिएगा इसी के समय पहली बार चुनाव कराए गए थे जिसमें कांग्रेस ने 11 में से 8 प्रांतों में अपनी सरकार बनाई थी। ठीक है, अब बात कर लेते हैं और ऑप्शंस की। लॉर्ड वेवेल की अगर बात करते हैं तो इसका जो शासनकाल था वो 1944 से लेकर 1947 तक था। और इसमें जो सबसे एक इंपॉर्टेंट याद रखने वाली चीज है कि इसी के समय में शिमला समझौता 1945 में हुआ था। ठीक है, लॉर्ड विलिंगटन की अगर बात करते हैं तो लॉर्ड विलिंगटन से याद रखिएगा ये 1931 से लेकर 1936 तक इसका शासनकाल था। ठीक है, और इससे लॉर्ड विलिंगटन से याद रखिएगा ये कांग्रेस के जो 1915 में बंबई अधिवेशन हुआ था उसमें ये भाग लिया था लॉर्ड विलिंगटन ने। ठीक है, लॉर्ड चेम्सफोर्ड की अगर बात करते हैं तो लॉर्ड चेम्सफोर्ड का जो शासनकाल था वो 1916 से लेकर 1921 था और इसी में सैंडलर आयोग का गठन हुआ था। सैंडलर आयोग से एक बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि सैंडलर आयोग किस पे आधारित था, तो सैंडलर आयोग जो था वो एक शिक्षा पर आधारित था जो कि 1917 में पारित किया गया था। ठीक है, 1919 का रॉलेट एक्ट इसी के टाइम में आया, 1919 में जलियांवाला बाग इसी के टाइम में हुआ, तृतीय अफगान युद्ध इसी के शासनकाल में हुआ। तो ये सारे चीज आप लोग लॉर्ड चेम्सफोर्ड से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि गांधी जी के निम्नलिखित आंदोलन को कालानुक्रम व्यवस्थित करें। तो देखिए अगर हम बात कर रहे हैं असहयोग आंदोलन को, तो असहयोग आंदोलन की अगर हम बात करते हैं तो असहयोग आंदोलन 1920, रॉलेट सत्याग्रह की बात करते हैं तो ये फरवरी 1919, ठीक है, खेड़ा आंदोलन की बात करते हैं तो ये मार्च 1918, अहमदाबाद मिल हड़ताल की बात करते हैं तो ये भी क्या, देखिए ये डेट दोनों को आप लोगों को याद रखना होगा क्योंकि दोनों मार्च में ही था। तो खेड़ा आंदोलन याद रखिएगा 22 मार्च 1918 और अहमदाबाद मिल हड़ताल जो हुआ था वो हुआ था 15 मार्च 1918 को। तो इसको अब आप लोग खूब आराम से अरेंज कर सकते हैं। जो सही ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम अधिवेशन था वो 28 दिसंबर 1885 को मुंबई में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और हुआ था कहाँ? गोकुलदास तेजपाल संस्कृत मध्य विद्यालय में ये आयोजित किया गया था। लेकिन सबसे पहले ये पुणे में आयोजित किया जाना था, लेकिन पुणे में प्लेग नामक बीमारी फैल गई थी और इसके कारण इसको पुणे से स्थगित कर दिया गया था और इसका जो है वो बंबई में किया गया था। ठीक है, इसमें टोटल 72 मेंबर जो थे वो भाग लिए थे। और स्थापना के समय इसके याद रखिएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के स्थापना के समय वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन था। ठीक है, और प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? डब्ल्यू सी बनर्जी यानी व्योमेश चंद्र बनर्जी के द्वारा किया गया था। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना किया गया था ए ओ ह्यूम के द्वारा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो भारतीय ब्रह्म समाज यहां पूछ रहा है, तो भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक हो जाएंगे कौन? केशव चंद्र सेन। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ये भारतीय ब्रह्म समाज ऑलमोस्ट 1865 से ले 1865 या 66 की ये बात है। ठीक है, अगर हम सिर्फ बोल दिया जाए ब्रह्म समाज तब हो जाएगा राजा राम मोहन राय 1828 में। ठीक है, और बोल दिया जाए आदि ब्रह्म समाज तब हो जाएगा देवेंद्रनाथ टैगोर। ठीक है, अगर आनंद मोहन बोस की बात करते हैं तो इनसे याद रखिएगा 1876 में इंडियन एसोसिएशन की इन्होंने स्थापना किया था, आनंद मोहन बोस और सुरेंद्रनाथ बनर्जी मिलकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना की थी, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B Sisir Kumar Ghosh के द्वारा किया गया था। कब? 1868 में। इससे याद रखिएगा 1868 में इसको किया गया था बांग्ला भाषा में, लेकिन फिर वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आ गया और उसके चलते ये फिर डर से या जो कहिए 1878 में इसका जो प्रकाशन माध्यम था वो बांग्ला से बदलकर इंग्लिश कर दिया गया था। क्लियर है? चलिए और ऑप्शंस की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पे और ऑप्शन से याद रखिएगा। देखिए सुरेंद्रनाथ बनर्जी हैं, सुरेंद्रनाथ बनर्जी की अगर हम लोग बात करते हैं तो इनसे याद रखिएगा इन्होंने एक पत्रिका निकाला था Bengali a nation in making. ठीक है, शिशिर कुमार घोष हो ही गया। बरिंद्र कुमार घोष की अगर बात करते हैं तो इनसे याद रखिएगा इन्होंने एक भवानी मंदिर नामक एक पत्रिका निकाला था। तारकनाथ दास की अगर हम बात करते हैं तो इनसे याद रखिएगा फ्री हिंदुस्तान नामक एक पत्रिका इन्होंने निकाला था। ठीक है, पत्रकारिता की बात अगर करते हैं तो पत्रकारिता से याद रखिएगा राजा राम मोहन राय को भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है कि ब्राजील में बड़े कॉफी बागानों को क्या कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फेजेंडा। ठीक है, ब्राजील से एक चीज याद रखिएगा, यहाँ की एक प्रमुख जनजाति है जिसका नाम है बोरो। तो ये भी पूछा गया है कि बोरो कहाँ की जनजाति है, तो वो ब्राजील की जनजाति है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है निम्न में से कौन सा एक ठंडा महासागरीय धारा नहीं है? तो इसमें इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अग्लूहास। अग्लूहास क्या है कि ये हिंद महा हिंद महासागर की एक गर्म उष्ण कटिबंधीय धारा है जो दक्षिण अफ्रीका के पूर्वी तट और आंतरिक क्षेत्रों में वर्षा को नियंत्रित करता है। ठीक है, अगर हम बात हम्बोल्ट की करते हैं तो ये प्रशांत महासागर की ठंडी जलधारा है। ठीक है, अगर हम बात कनारी की करते हैं तो ये अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ी सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B Tilaiya dam Konar नदी पर। क्यों? क्योंकि तिलैया डैम जो है वो कोनार नदी पर नहीं बराकर नदी पर स्थित है, जो कि कहाँ स्थित है? झारखंड में स्थित है। क्लियर है? चलिए, सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर बिल्कुल सही है। नर्मदा नदी से याद रखिएगा, नर्मदा नदी पर नर्मदा सागर बांध भी है। ठीक है, गांधी सागर बांध चंबल नदी पर बिल्कुल सही है। चंबल नदी से याद रखिएगा, चंबल नदी पर राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर भी है। नागार्जुन सागर बांध कृष्णा नदी पर, कृष्णा नदी से याद रखिएगा ऊपरी कृष्णा परियोजना भी किस पे है? कृष्णा नदी पर ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 कह रहा है मिश्रित खेती की प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित में से कौन सी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पशुओं का पालन और फसलों की एक साथ खेती होती है वो मिश्रित खेती कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है भीतर भीतरकनिका जो विश्व धरोहर सूची में शामिल है कहाँ अवस्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो ये भीतरकनिका जो है वो एक राष्ट्रीय पार्क है और ये उड़ीसा में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। उड़ीसा से और चीज याद रखिएगा, चिल्का झील अभ्यारण्य, नंदनकानन राष्ट्रीय चिड़ियाघर और सिमलीपाल राष्ट्रीय पार्क, ये सब उड़ीसा में है। अगर तमिलनाडु की बात करते हैं तो तमिलनाडु से याद रखिएगा इंदिरा गांधी अभ्यारण्य, मुदुमलाई अभ्यारण्य। केरल की बात करते हैं तो केरल से याद रखिएगा साइलेंट वैली, पेरियार। गुजरात की बात करते हैं तो गुजरात से याद रखिएगा गिर, ब्लैक बुक, बसंदा, ये सारा गुजरात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है डोडा बेटी चोटी निम्नलिखित में से किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? ठीक है, तो डोडा बेटा की अगर बात कर रहा है तो ये नीलगिरी पहाड़ियों पर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और ये जो डोडा बेटा है वो नीलगिरी पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है। ठीक है, जिसकी ऊंचाई लगभग दो हजार छह सौ सैंतीस मीटर है। ठीक है, और ये दक्षिण भारत की दूसरी सबसे बड़ी ऊंची चोटी है। ठीक है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? अनाईमुडी नाम है। और ये जो है डोडा बेटा, ये दूसरी सबसे बड़ी ऊंची चोटी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो बॉक्साइट का जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो है उड़ीसा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। लेकिन अगर यही क्वेश्चन आपसे कंट्री में पूछ ले कि कौन सा देश सबसे बड़ा उत्पादक है, तब आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया जो है वो बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक है। ठीक है, उड़ीसा से और चीज याद रखिएगा, उड़ीसा कोयला में भी, निकेल में भी, क्रोमाइट में भी, लौह अयस्क में भी, ये सब में नंबर वन उत्पादक है उड़ीसा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 28। Question number 28 कह रहा है सतपुड़ा रेंज की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी धूपगढ़ी। ठीक है, धूपगढ़ी की हाइट लगभग 1350 मीटर के बराबर है। ठीक है, और ये नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच स्थित है। अगर गुरु शिखर की बात करते हैं तो ये अरावली पर्वतमाला का उच्चतम बिंदु है। पचमढ़ी मध्य प्रदेश में, महेंद्रगिरी की बात करते हैं तो ये उड़ीसा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 29। Question number 29 कह रहा है बाब एल मंडब किस किस को जोड़ती है? तो इसका जो सही आंसर है बाब उल मंदेब होगा। तो बाब उल मंदेब जल डब्ल्यू जो है वो लाल सागर को अरब सागर में स्थित अदन की खाड़ी से जोड़ता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लाल सागर एवं अरब सागर। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 30। Question number 30 कह रहा है कोयना नदी किसकी सहायक नदी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कोयना नदी जो है वो कृष्णा की सहायक नदी है जो महाराष्ट्र में स्थित है। तो इस ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। कृष्णा नदी से याद रखिएगा, कृष्णा नदी के और भी सहायक नदियां हैं जो आप याद रखिएगा, भीमा, मालप्रभा, घाट प्रभा, ये सब सब कृष्णा नदी की सहायक नदियां हैं। अगर हम बात नर्मदा की कर लेते हैं तो नर्मदा से याद रखिएगा हिरदन, तिंदोनी, बारना, कोलार, ये सब नर्मदा की सहायक नदियां हैं। कावेरी की बात करते हैं तो कावेरी से याद रखिएगा हेमावती, भवानी, लक्ष्मण तीर्थ, ये सब कावेरी की सहायक सहायक नदियां हैं। साबरमती की सहायक नदियां हैं हाथमती, मधुमती, बटराक, ये सब साबरमती की सहायक नदियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 31। Question number 31 कह रहा है तुलबुल परियोजना किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो तुलबुल परियोजना जो है वो जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, तुलबुल परियोजना जो है वो जम्मू कश्मीर में झेलम नदी पर स्थित है। ठीक है, जम्मू कश्मीर से और चीज याद रखिएगा, यहाँ डल झील है, बुलर झील है, बैरीनाग झील, शेषनाग झील, अनंतनाग झील, ये सब सब कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में ही स्थित है। ठीक है, अगर हम बात हिमाचल प्रदेश की करते हैं तो हिमाचल प्रदेश से याद रखिएगा कोल डैम परियोजना, नाथपा झाकरी परियोजना, ये सब हिमाचल प्रदेश में स्थित है। उत्तराखंड से याद रखिएगा टिहरी बांध परियोजना उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 32। Question number 32 कह रहा है शीत ऋतु में भारत के उत्तरी भाग में वर्षा होती है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पश्चिमी विक्षोभ से। ठीक है, और इसकी उत्पत्ति मुख्यतः कहां से होती है? भूमध्य सागर से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 33। Question number 33 कह रहा है भारतीय संविधान की प्रस्तावना में से किस स्वतंत्रता का उल्लेख नहीं है? किस स्वतंत्रता का उल्लेख नहीं है? तो भारतीय प्रस्तावना में विचार की स्वतंत्रता का उल्लेख है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का उल्लेख है, विश्वास की स्वतंत्रता का उल्लेख है, लेकिन आर्थिक स्वतंत्रता का उल्लेख नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। प्रस्तावना से याद रखिएगा, संविधान की प्रस्तावना को संविधान का कुंजी भी कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है भारत के उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का प्रस्ताव प्रस्तुत किया जा सकता है। तो भारत से के उपराष्ट्रपति का हटाने का प्रस्ताव जो है वो केवल राज्यसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। लेकिन याद रहे कि संविधान के अनुसार इस प्रस्ताव को लोकसभा से भी सहमत होना चाहिए, मतलब कि लोकसभा इस प्रस्ताव को साधारण बहुमत से पास करे तभी ये माना जाएगा। ठीक है, अगर उपराष्ट्रपति की बात करते हैं तो उपराष्ट्रपति है अनुच्छेद तिरसठ में और ये राज्यसभा का पदेन सभापति भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है निम्न में से कौन सा मूल अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है। तो देखिए जनरली अनुच्छेद 20 और 21 को राष्ट्रीय आपातकालीन स्थिति में भी समाप्त नहीं किया जा सकता है, जिसमें अनुच्छेद 20 क्या कहता है, अपराध के लिए दोष सिद्ध के संबंध में संरक्षण, और 21 कहता है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए प्लस बी, यानी option number D. Next question है question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है संविधान के किस अनुच्छेद के तहत पंचायतों में अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों तथा महिलाओं के लिए स्थानों का आरक्षण का प्रावधान किया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 243 का डी के तहत पंचायतों में अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों तथा महिलाओं के लिए स्थानों का आरक्षण का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने के लिए उच्चतम न्यायालय की शक्ति निम्न में से किसके अंतर्गत आती है। तो ये आती है प्रारंभिक अधिकारिता के अंतर्गत। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है निम्नलिखित में से किस राज्य में विधान परिषद की स्थापना नहीं की गई है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तमिलनाडु, क्योंकि महाराष्ट्र में है, कर्नाटक में है, बिहार में भी है। ठीक है, देखिए संविधान के अनुच्छेद 169 के तहत, ठीक है, संविधान के अनुच्छेद 169 के तहत ही संसद विधि द्वारा किसी राज्य में विधान परिषद का सृजन करती है। कब? जब उस राज्य की विधानसभा में इस बात, इसका संकल्प पारित हो चुका हो कि हाँ मुझे अब विधान परिषद की जरूरत है। ठीक है, अभी वर्तमान में कुल छह राज्यों में है, महाराष्ट्र, बिहार, कर्नाटक, यूपी, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में विधान परिषद है। ठीक है, लेकिन अभी रिसेंटली असम, राजस्थान और उड़ीसा में भी विधानसभा का संकल्प पारित हो चुका है, लेकिन अभी वो संसद से पारित नहीं हुआ है, तो अभी वर्तमान में सिर्फ छह राज्यों में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है भारतीय संविधान के भाग चार में दिए गए राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में निम्न में से कौन सूचीबद्ध है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा, देखिए समान न्याय एवं निःशुल्क कानूनी सहायता सूचीबद्ध है, सहकारी समितियों का प्रोत्साहन भी है और अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा का प्रोत्साहन भी है। तो ऑप्शन नंबर डी मतलब उपरोक्त में सभी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, राज्य के नीति निदेशक तत्व की बात करते हैं तो ये है भाग चार में, अनुच्छेद 36 से लेकर अनुच्छेद इक्यावन तक आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। और इससे एक चीज बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, वो ये है कि कौन है, ये किसकी पंक्ति है कि राज्य का नीति निदेशक एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा की जाएगी। तो ये किसके द्वारा कहा गया है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा के टी शाह के द्वारा ये कहा गया है। तो ये नाम याद रखिएगा, के टी शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी कह रहा है कि निम्न में से उन मूल अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त है परंतु गैर नागरिकों को प्राप्त नहीं है। ठीक है, तो देखिए विधि के समक्ष समता और विधियों का सम्मान संरक्षण, ठीक है, ये तो इसकी अगर हम बात करते हैं तो ये दोनों को प्राप्त है। विधि के समक्ष समता और विधियों का समान संरक्षण जो है, मतलब अनुच्छेद चौदह ये कहता है, तो अनुच्छेद चौदह जो है वो भारतीय नागरिकों के साथ साथ गैर नागरिकों को भी प्राप्त है। केवल धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध ये सिर्फ भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है और अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण ये भी सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा टू, थर्ड और फोर्थ, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किसी राज्य की विधानसभा में अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान है। देखिए इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा, यहां पूछ रहा है राज्य की विधानसभा में, ठीक है, तो राज्य की विधानसभा की बात करेगा तब आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 332। लेकिन अगर आपसे यही क्वेश्चन में पूछ देगा लोकसभा में, ठीक है, तब आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 330। ठीक है, लोकसभा में अनुच्छेद 330 के तहत और राज्यसभा में मतलब राज्य की विधानसभा में अनुच्छेद 332 के तहत। क्लियर है? अगर हम अनुच्छेद 331 की बात करते हैं तो अनुच्छेद 331 में है कि आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में मनोनयन संभव है यदि वह समझे कि उनका उचित प्रतिनिधित्व नहीं है तो। और अनुच्छेद 333 क्या कहता है कि आंग्ल भारतीय समुदाय के लोगों का विधानसभाओं में मनोनयन अनुच्छेद 333 कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य अपने पद से किसके द्वारा हटाए जा सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति के द्वारा हटाए जा सकते हैं। लेकिन याद रखिएगा राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा किया जाता है, लेकिन हटाएगा कौन? राष्ट्रपति। संघ लोक की बात करते हैं तो नियुक्ति भी राष्ट्रपति करेगा और हटाएगा भी कौन? राष्ट्रपति। राज्य लोक सेवा आयोग की बात करते हैं तो इसका कार्यकाल छह वर्ष या बासठ वर्ष की उम्र, लेकिन अगर संघ लोक सेवा आयोग की बात करते हैं तब हो जाएगा छह वर्ष या फिर पैंसठ वर्ष की आयु। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा सांसदों तथा विधायकों का एक राजनीतिक दल से दूसरे दल में दल परिवर्तन के आधार पर निर्भरता के बारे में प्रावधान किया गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा दल बदल का प्रावधान है किसमें? दसवीं अनुसूची में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि भारत के राष्ट्रपति में से कौन बिहार के राज्यपाल रह चुके हैं? तो देखिए डॉक्टर जाकिर हुसैन भी बिहार के राज्यपाल रह चुके हैं, ठीक है, और रामनाथ कोविंद ये भी बिहार के राज्यपाल रह चुके हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D, B plus C. Ramnath Kovind तो अभी तत्कालीन हमारे राज-, राष्ट्रपति हैं, और डॉक्टर जाकिर हुसैन की बात करते हैं तो ये 1967 से लेके 1969 तक हमारे राष्ट्रपति के रूप में कार्यरत थे और ये पहले मुस्लिम राष्ट्रपति भी थे और इनको उन्नीस सौ तिरसठ में भारत रत्न से भी नवाजा गया था। डॉक्टर जाकिर हुसैन से याद रखिएगा, पद पर रहते भर में इनकी मृत्यु हो गई थी, इसके कारण ये अपना कार्यकाल भी जो था वो पूरा नहीं कर पाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि स्वतंत्र भारत के राज्यसभा के प्रथम सभापति कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा जो हमारे राज्यसभा का सभापति कौन होता है, उपराष्ट्रपति होता है। तो यानी ये क्वेश्चन हमारा उपराष्ट्रपति के बारे में पूछ रहा है, तो प्रथम उपराष्ट्रपति जो है वो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे उन्नीस सौ बावन से लेके उन्नीस सौ बासठ तक। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, doctor Sarvepalli Radhakrishnan, ठीक है। और देखिए आप लोग पढ़े ही होंगे कि जो उपराष्ट्रपति होता है वही राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, किसके द्वारा, अनुच्छेद 64 और 89 के तहत ये होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि भारत में ऑपरेशन फ्लड के प्रणेता कौन है? तो ऑपरेशन फ्लड जो था वो दुग्ध उत्पादन में वृद्धि से संबंधित था और इसके जो प्रणेता थे वो थे वर्गीज कुरियन। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। एम एस स्वामीनाथन से याद रखिएगा, ये भारत में हरित क्रांति के जनक थे, ठीक है। नॉर्मन बोरलॉग ये पूरे वर्ल्ड भर में यानी पूरे विश्व में हरित क्रांति के जनक थे। विनोबा भावे से याद रखिएगा, इन्होंने एक भूदान आंदोलन चलाया था, ठीक है। विनोबा भावे को 1983 में भारत रत्न भी दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है मुद्रा के अवमूल्यन का तात्पर्य है। तो मुद्रा के अवमूल्यन का तात्पर्य क्या है? घरेलू मुद्रा के बाह्य मूल्य में कमी करना। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, ठीक है। मतलब बाह्य मूल्य मतलब विदेशी मुद्रा के सापेक्ष की यह बात कर रहा है, मतलब घरेलू मुद्रा के बाह्य मूल्य के मतलब विदेशी मुद्रा के सापेक्ष कमी करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय बाजार में घरेलू मुद्रा कमजोर या सस्ती हो जाती है, उसे ही मुद्रा का अवमूल्यन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है निम्न में से कौन सा सूचकांक यूएनडीपी द्वारा जारी नहीं किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पर्यावरण गुणवत्ता सूचकांक। पर्यावरण गुणवत्ता सूचकांक जो होता है वो जनरली किसके द्वारा जारी नहीं किया जाता है, मतलब यूएनडीपी द्वारा जारी नहीं किया जाता है। तो पर्यावरण गुणवत्ता सूचकांक जो है वो यूएनडीपी के द्वारा जारी नहीं किया जाता है, ठीक है।
और बाद बाकी सभी किसके द्वारा? यूएनडीपी के द्वारा। ये तीनों विश्व विकास सूचकांक, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक, लैंगिक असमानता सूचकांक, ये तीनों यूएनडीपी के द्वारा किया जाता है। और पर्यावरण गुणवत्ता सूचकांक है ये विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है। ठीक है, अगर हम बात यूएनडीपी की कर लेते हैं, यूएनडीपी का मतलब होता है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में और इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है यदि आरबीआई द्वारा नकद आरक्षित अनुपात में वृद्धि की जाती है तो निम्न में से निम्न में क्या प्रभाव होगा? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मुद्रा आपूर्ति में कमी हो जाएगी। ठीक है, अगर हम आरबीआई की बात करते हैं तो आरबीआई का गठन 1 अप्रैल 1935 को हुआ था और अभी इसके जो गवर्नर हैं उनका नाम है शक्तिकांत दास, जो कि आरबीआई के 25वें गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है नाबार्ड के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नाबार्ड का गठन उन्नीस सौ बेरासी में हुआ था, बिल्कुल सही है। नाबार्ड कृषि क्षेत्र को साख सुविधा प्रदान करता है, बिल्कुल सही है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, या फर्स्ट और सेकंड लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर सी में, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ये दोनों सही है। ठीक है, नाबार्ड का जो गठन हुआ था वो बारह जुलाई उन्नीस सौ बेरासी में बी शिवरमन समिति की सिफारिश पर किया गया था। नाबार्ड से याद रखिएगा इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और अभी जो तत्कालीन इसके चेयरमैन हैं उनका नाम है गोविंदा राजालू चिंटाला। ठीक है, और नाबार्ड का फुल फॉर्म क्या होता है? National bank for agriculture and rural development. Next question है क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक विश्व बैंक समूह में शामिल नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, व्यापार एवं प्रशुल्क पर सामान्य समझौता। इसको बोला जाता है general agreement on tariff and trade. ठीक है, और ये किससे संबंधित है? गैट आप लोग नाम सुने होंगे, इससे संबंधित है ये। ठीक है, बाद बाकी ये जो तीनों है वो विश्व बैंक समूह में सम्मिलित है, यानी वर्ल्ड बैंक में सम्मिलित है। वर्ल्ड बैंक की अगर हम बात करते हैं तो वर्ल्ड बैंक का गठन 1944 में हुआ है, इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन में है और वर्ल्ड बैंक में अभी तत्कालीन 189 मेंबर कंट्रीज हैं। ठीक है, वर्ल्ड बैंक की और बात कर लेते हैं तो वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट का नाम है डेविड मालपास और यहाँ के जो एमडी हैं या फिर सीएफओ जो हैं वो हैं अंशुला कांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है विशेष आहरण अधिकार एसडीआर क्या होता है? एसडीआर देखिए, एसडीआर होता क्या है? स्पेशल ड्राइंग राइट होता है। स्पेशल ड्राइंग राइट का सिंपल सा मतलब पहले समझ लीजिए। स्पेशल ड्राइंग राइट एक ऐसी रिजर्व मुद्रा है जिसके द्वारा आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के सदस्य देश विदेशी भुगतानों के लिए अन्य सदस्य देशों से अपने कोटे के एसडीआर के बदले में विदेशी मुद्राएं प्राप्त कर अपने ऋणों या भुगतानों का निपटान कर सकते हैं, उसी को एसडीआर कहा जाता है। तो एसडीआर क्या है? एक आईएमएफ की एक मुद्रा है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आईएमएफ की अगर हम बात करते हैं तो ये होता है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इसका गठन 1945 में किया गया है, इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन में। अभी इसके मेंबर कंट्रीज हैं 189 और इसके जो एमडी हैं उनका नाम है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है इनमें से कौन सदिश राशि नहीं है। देखिए दो राशियां होती है, सदिश राशि और अदिश राशि, मतलब वेक्टर क्वांटिटी और स्केलर क्वांटिटी। वेक्टर क्वांटिटी में क्या होता है, मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी चाहिए, मतलब परिमाण के साथ साथ दिशा भी चाहिए। और स्केलर में क्या चाहिए, सिर्फ और सिर्फ परिमाण चाहिए, मतलब सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड चाहिए। तो यहाँ बल का आवेग क्या है, सदिश है, बल आघूर्ण की माप भी सदिश है। अगर हम बात करते हैं भार, तो भार भी क्या है, सदिश है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दाब। दाब जो है वो क्या है, सदिश राशि नहीं है, ये अदिश राशि है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है जूल किसकी इकाई है। तो जूल कार्य और ऊर्जा दोनों की इकाई होती है। तो यहाँ जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कार्य की इकाई है। ठीक है, अगर हम शक्ति की बात करते हैं तो शक्ति की इकाई है वाट। अगर हम आवेग यानी इंपल्स की बात करते हैं तो इसका इकाई है न्यूटन सेकंड। ठीक है, और अगर हम संवेग की बात करते हैं तो इसका इकाई, इसका इकाई है KG metre per second. Next question है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है नाभिकीय रिएक्टर में किसे मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो ग्रेफाइट को भी किया जाता है, भारी जल को भी किया जाता है। तो ए प्लस सी हमारा सही आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी। रिएक्टर में देखिए मंदक के रूप में ग्रेफाइट और भारी जल का प्रयोग किया जाता है। मंदक होता क्या है, वो जनरली जो रिएक्टर में न्यूट्रॉन की गति जो होती है, न्यूट्रॉन की स्पीड को कम करता है, उसी को मंदक बोला जाता है। ठीक है, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है नाभिकीय रिएक्टर से कि नाभिकीय रिएक्टर में नियंत्रक छड़ के रूप में कौन कार्य करता है, कंट्रोल रॉड के फॉर्म में कौन कार्य करता है, तो वो करता है कैडियम और बोरोन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है प्राथमिक एवं द्वितीयक इंद्रधनुष में से कौन से रंग की पट्टी बाहर की ओर दिखती है। तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लाल एवं बैंगनी। देखिए प्राथमिक इंद्रधनुष की अगर बात करते हैं तो प्राथमिक इंद्रधनुष में किरणों का दो बार अपवर्तन तथा एक बार पूर्ण आंतरिक परिवर्तन होता है। इसमें लाल रंग की पट्टी बाहर की ओर दिखती है। वहीं द्वितीयक इंद्रधनुष में किरणों का दो बार अपवर्तन एवं दो बार पूर्ण आंतरिक परिवर्तन होता है, जिसके कारण बैंगनी रंग की पट्टी बाहर दिखाई देती है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा लाल एवं बैंगनी। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 57। जब बर्फ पिघलती है तो, तो जब बर्फ पिघलती होती है तो वो क्या होता है, उसका जो आयतन होता है वो पहले घटता है और फिर बढ़ता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आयतन जो होता है वो क्या होता है, घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58। 58 कह रहा है फ्यूज तार किसका मिश्र धातु है। तो फ्यूज तार जो है वो सीसा एवं टीन का मिश्र धातु है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है बायोगैस से बायोगैस में मुख्यतः होती है। तो बायोगैस में मुख्यतः कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन होता है, मतलब C O two plus C H four होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कौन सही नहीं है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आर्द्रता के बढ़ने से वायु का ध्वनि का वेग कम हो जाता है, ये सही नहीं है। आर्द्र वायु में का घनत्व जो होता है वो शुष्क वायु से अधिक होता है, इसीलिए ध्वनि की जो चाल है वो आर्द्र वायु में अधिक होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 61। Question number 61 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा रेडियो एक्टिव नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जर्केनियम जो है वो रेडियो एक्टिव नहीं है। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है प्रकाश संश्लेषण होता है, तो प्रकाश संश्लेषण जो होता है वो क्लोरोप्लास्ट में होता है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है वो पौधे के क्लोरोप्लास्ट में होता है। एक और चीज याद रखिएगा, पौधे के जो पत्तियां का रंग हरा होता है वो क्लोरोफिल के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है जब श्वेत प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरती है तो कौन सा रंग सबसे कम विचलित होता है? तो सबसे कम जो विचलित होगा वो होगा लाल रंग, और सबसे ज्यादा जो होगा विचलित वो होता है बैंगनी रंग। तो सबसे कम यहाँ आपसे पूछा है तो लाल होगा आंसर ऑप्शन नंबर बी, सबसे ज्यादा पूछेगा तब आंसर हो जाएगा बैंगनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64। क्वेश्चन नंबर 64 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन अनुवांशिक रोग नहीं है? तो अनुवांशिक रोग कौन नहीं है? ल्यूकेमिया जो है वो अनुवांशिक रोग नहीं है। ल्यूकेमिया जो है वो क्या है? ये एक रक्त से संबंधित रोग है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 65, निम्नलिखित में से कौन सा जल जनित रोग है? तो जल जनित रोग कौन है? टाइफाइड जो होता है वो जल जनित रोग होता है। हैजा क्या है? वो भी एक जल जनित रोग है, तो टाइफाइड भी एक जल जनित रोग है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा देखिए विटामिन बी वन बेरी बेरी सही है, विटामिन सी स्कर्वी सही है, विटामिन ए वर्णांधता सही सुमेलित नहीं है। विटामिन ए से क्या होता है? रतौंधी होता है। वर्णांधता जो है वो विटामिन ए से नहीं होता है। वर्णांधता जो है वो क्या है? एक अनुवांशिक रोग है। और विटामिन के से क्या है? रक्त जनना, रक्त जमा जमना, ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है सूर्योदय से पहले तथा सूर्योदय के बाद भी सूर्य अल्प समय के लिए दिखाई देता है, ऐसा होने का कारण क्या है? तो इसका जो सही आंसर है ऐसा होने का कारण होता है वायुमंडलीय अपवर्तन, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 68। क्वेश्चन नंबर 68 मिलान करने के लिए कह रहा है, तो प्रतिरोध जो होगा वो ओम के साथ मैच करेगा, ठीक है, विद्युत प्रवाह जो होगा वो एम्पियर के साथ मैच करेगा, बल जो होगा वो न्यूटन के साथ मैच करेगा, पावर जो होगा वो वाट के साथ मैच करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, समतल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब क्या होता है? तो समतल दर्पण द्वारा जो बनने वाला प्रतिबिंब होता है वो पार्श्व होता है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। यही बात अगर हम उत्तल दर्पण की करते हैं तो उत्तल दर्पण से याद रखिएगा कि उत्तल दर्पण द्वारा जो बना हुआ प्रतिबिंब होता है वो हमेशा सीधा, आभासी एवं वस्तु से बड़ा होता है, ठीक है, और अवतल दर्पण द्वारा जो बना हुआ प्रतिबिंब होगा वो उल्टा और वास्तविक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है जिस रूप में पौधे नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं वो है, तो पौधे नाइट्रोजन जो है वो नाइट्रेट के फॉर्म में प्राप्त करते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, कोणीय वेग की बीमा क्या होती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है रक्त शर्करा को नियंत्रित करने के लिए इंसुलिन का स्रावण निम्नलिखित में से किस ग्रंथि के द्वारा होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अग्नाशय के द्वारा होता है, यानी पैनक्रियाज के द्वारा होता है। ठीक है, तो देखिए पैनक्रियाज अग्नाशय की अगर हम बात करते हैं तो ये जो है वो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये पूर्ण पाचक रस भी कहा जाता है अग्नाशय को। ठीक है, साथ ही साथ याद रखिएगा अग्नाशय जो होता है वो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि भी होती है। अग्नाशय से एक और चीज याद रखिएगा, अग्नाशय जो होता है वो अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथियां होता है और ये हमारे बॉडी में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा, कौन से में डीएनए नहीं पाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यूरासिल में डीएनए नहीं पाया जाता। यूआरएलसिल में क्या पाया जाता है? आरएनए पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है कि पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा, देखिए पारिस्थितिकी तंत्र की बात करते हैं तो सौर विकिरण, ब्रह्मांड विकिरण, भूतापीय ऊर्जा सब ऊर्जा का स्रोत है। तो डी इनमें से सभी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि भारत में जैव विविधता की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन कौन से संवेदनशील स्थल हैं? ठीक है, तो देखिए पूर्वी हिमालय भी है, इंडो बर्मा भी है, सूडालैंड भी है। तो ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक हरित गैस नहीं है, ग्रीन गैस नहीं है, मतलब green house effect, green house gas नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, O two नहीं है, सी ओ टू है, सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन ये तो सबसे ज्यादा है, सी एच फोर ये भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन रक्त का थक्का जमने के लिए उत्तरदायी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, विटामिन के जो है, और साथ ही साथ कैल्शियम, विटामिन के और कैल्शियम दोनों जो होता है वो रक्त जमने में मदद करता है। विटामिन ए की बात करते हैं तो विटामिन ए का जो क्या नाम है वो है रेटिनॉल, विटामिन बी वन का नाम है थाइमिन, विटामिन डी का क्या है कैल्सीफेरॉल, और विटामिन के का है फिलोक्विनोन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 98, क्वेश्चन नंबर 98, क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है कि हाल ही में कार्मिक मंत्रालय द्वारा जारी सुशासन सूचकांक में शीर्ष स्थान किस राज्य को प्राप्त हुआ है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तमिलनाडु को प्राप्त हुआ है। तमिलनाडु को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है और महाराष्ट्र को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 99। क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है हाल ही में भारत एवं अमेरिका के बीच दूसरी टू प्लस टू वार्ता का आयोजन किया कहाँ किया गया? तो देखिए भारत और अमेरिका के बीच दो टू प्लस टू वार्ता हुआ है। पहला जो है वो नई दिल्ली में हुआ था और दूसरा वाशिंगटन में हुआ है। तो ये रिसेंटली का पूछ रहा है हाल ही में, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वाशिंगटन डीसी, वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड कह रहा है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम जो था वो उन्नीस सौ छियासी में पारित किया गया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। उन्नीस सौ अस्सी से याद रखिएगा, उन्नीस सौ अस्सी में वन संरक्षण अधिनियम पारित किया गया था, ठीक है। उन्नीस सौ अट्ठासी से याद रखिएगा, उन्नीस सौ अट्ठासी में वन नीति उन्नीस सौ अट्ठासी पारित किया गया था। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करता हूं मैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा और ये वीडियो से आप लोगों को कुछ ना कुछ सीखने के लिए जरूर मिलेगा। तो आ, ये जब तक एडुटेरिया का वॉल्यूम टू का सेट नहीं आ जाता है, जब लोग हम, जब तक हम लोग एडुटेरिया का वॉल्यूम वन और साथ ही साथ किरण या अरिहंत का सेट आ, हम लोग साथ ही साथ प्रैक्टिस करते रहेंगे। जैसे ही आ, वॉल्यूम टू उपलब्ध हो जाएगा मैं वॉल्यूम टू एडुटेरिया का स्टार्ट करवा दूंगा। इससे रिलेटेड कोई भी और क्यूरीज है, किसी और का सेट चाहिए या कोई आप लोगों का सजेशंस है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.